ये बात मुझसे लिख के ले लो कि 2024 के ग्लोबल इकोनॉमिक recession ने दुनिया के ऑलमोस्ट हर सेक्टर को डेंट दिया है और कार इंडस्ट्री भी इससे बची नहीं है। कार dealerships में अनसोल्ड इन्वेंट्री बढ़ रही है और ये सिर्फ इकोनॉमिक स्लोडाउन की वजह से नहीं हो रहा, बल्कि फ्रीक्वेंट कार फेसलिफ्ट भी एक मेजर फैक्टर है जो कंज्यूमर के माइंडसेट को नेगेटिवली इंपैक्ट कर रहा है। सबसे पहले तो ये बता दूं इंट्रोडक्शन के तौर पे कि ये इकोनॉमिक recession होता क्या है। वर्ल्ड वाइड बिजनेस शटडाउन होना, जिसमें जॉब लॉस होती है और लोग अपनी स्पेंडिंग हैबिट्स को अचानक से चेंज करते हैं। अब ऐसे में इन्फ्लेशन स्काई हाई हो रहा है, लोन पे इंटरेस्ट रेट बढ़ रहे हैं और लोगों के पास डेली बेसिस पे खर्चा करने वाली इनकम काफी कम हो जाती है। जब ऐसी सिचुएशन होती है तो सबसे पहले इफेक्ट होने वाले सेक्टर में से एक है ऑटोमोटिव सेक्टर। जब इकोनॉमिक स्लोडाउन होता है, लोग पहले बेसिक नीड्स को प्रायोरिटी देते हैं, जैसे कि ग्रोसरी, रेंट, एजुकेशन और कार जैसे लग्जरी आइटम को डिले करते रहते हैं या अवॉइड कर देते हैं। और क्योंकि मिडिल क्लास के लिए गाड़ी खरीदना एक बड़ा डिसीजन होता है और लोग जब फाइनेंशियली सिक्योर नहीं होते तो वो ये डिसीजन पोस्टपोन कर देते हैं। रिजल्ट, शोरूम में अनसोल्ड गाड़ियों का स्टॉक बढ़ने लगता है। अब क्योंकि डीलरशिप में बहुत ही हाई इन्वेंट्री लेवल हो जाता है तो ये भी एक और एक बड़ी प्रॉब्लम हो जाती है। Recession के टाइम पे कार मैन्युफैक्चरर को अपने प्रोडक्शन को एडजस्ट करना पड़ता है, लेकिन ये प्रोसेस स्लो होता है। पहले से प्रोड्यूस्ड गाड़ियां डीलरशिप फ्लोर पे खड़ी होती हैं, बायर्स का वेट करती हैं। जब गाड़ियां ज्यादा टाइम तक अनसोल्ड रहती हैं तो डीलरशिप और मैन्युफैक्चरर के लिए लॉसेस बढ़ते जाते हैं। एक पॉइंट के बाद उन्हें डिस्काउंट पे देना पड़ता है, जो उनके प्रॉफिट मार्जिन को डेंट करता है। इवन 2024 में एक और मेजर फैक्टर है high interest rate. Car loan लेना recession के दौरान एक्सपेंसिव हो जाता है। ज्यादा इंटरेस्ट का मतलब है कि बायर हेजिटेट करता है गाड़ी खरीदने से, चाहे वो न्यू हो या सेकेंड हैंड। बैंक भी लोन देने में केयरफुल हो जाते हैं क्योंकि उनको भी डिफॉल्ट रिस्क लगता है। इसका सीधा सीधा असर ये है डीलरशिप के पास अनसोल्ड गाड़ियां पड़ी रह जाती हैं। वीडियो देखते देखते अपना ओपिनियन कमेंट सेक्शन में लिखते हुए चलो। अब आप सोच रहे होगे कि अनसोल्ड गाड़ियां ग्लोबल मार्केट में डेंट कैसे दे रही हैं। अब जब अनसोल्ड गाड़ियां डीलरशिप पर पड़ी रहती हैं तो इसका इफेक्ट काफी वाइड स्प्रेड होता है। सबसे पहले तो कैश फ्लो का क्राइसिस आ जाता है ये शोरूम्स में या dealerships पे। डीलरशिप को अपने डेली ऑपरेशन के लिए रेगुलर कैश चाहिए होता है, चाहे वो सैलरी हो, मेंटेनेंस कॉस्ट हो या मार्केटिंग एक्सपेंसेस हो। और फिर उसके बाद आता है इनकी ऑपरेशनल कॉस्ट जब बढ़ जाती है, मतलब जब गाड़ियां ज्यादा टाइम तक अनसोल्ड रहेंगी तो उनका डेप्रिसिएशन स्टार्ट हो जाता है। डीलरशिप को मेंटेनेंस करनी पड़ती है ताकि वो कार प्रॉपरली सीलेबल कंडीशन में रहे। ये कॉस्ट उनके लिए एक बर्डन बन जाती है और अगर recession लॉन्ग टर्म तक चलता है तो उन्हें और भी लॉसेज उठाने पड़ जाते हैं। ज्यादा अनसोल्ड गाड़ियां होने का एक और साइड इफेक्ट होता है कि डीलरशिप को डिस्काउंट स्कीम्स देनी पड़ जाती हैं। जब डिस्काउंट्स दिए जाते हैं तो कस्टमर को लगता है कि गाड़ी में कोई तो कमी होगी या गाड़ी आउटडेटेड है जिस वजह से अनसोल्ड है। इससे डीलरशिप और कार मैन्युफैक्चरर दोनों को नेगेटिव ब्रांड इंपैक्ट फेस करना पड़ता है। जब डिस्काउंट बढ़ने लगते हैं तो ओवरऑल मार्केट में डेप्रिसिएशन का इंपैक्ट भी इंक्रीज हो जाता है। जब कार बिकती ही नहीं तो डीलरशिप के पास पैसा आता ही नहीं और वो अपने ऑपरेशन एक्सपेंसेस को मैनेज भी नहीं कर पाते। इस वजह से कई डीलरशिप बंद होने के कगार पे आ जाते हैं। अब इसके साथ साथ एक और बहुत बड़ा फैक्टर है, जिसे कहते हैं कि फ्रीक्वेंट फेसलिफ्ट। ये वाला एंगल शायद recession से डायरेक्टली रिलेटेड नहीं है, लेकिन recession के टाइम पर कंज्यूमर माइंडसेट पे बहुत बड़े इंपैक्ट डाल रहा है। मतलब आजकल मैन्युफैक्चरर्स एक ट्रेंड फॉलो कर रहे हैं कि हर दो तीन साल में कार का फेसलिफ्ट लॉन्च कर देना। फ्रीक्वेंट facelifts बायर को कंफ्यूज करते हैं, क्योंकि एक तरफ उन्हें लगता है कि नई कार लॉन्च होने वाली है, दूसरी तरफ पुराने मॉडल्स पर डिस्काउंट चल रहे होते हैं। एक फ्रीक्वेंट फेसलिफ्ट का एक बड़ा इशू है डेप्रिसिएशन। जब हर दो तीन साल में एक नया फेसलिफ्ट मॉडल आता है तो लोग ये सोचने लगते हैं कि उनकी पुरानी गाड़ी जल्दी आउटडेटेड हो जाएगी। इस वजह से बायर्स को रीसेल वैल्यू का टेंशन होने लगता है। इंडिया में कार खरीदते वक्त रीसेल वैल्यू एक इंपॉर्टेंट फैक्टर कंसिडर किया जाता है और जब मार्केट में नए फेसलिफ्ट आते जाते हैं तो लोग यूज्ड कार की रीसेल वैल्यू को लेकर कॉशियस हो जाते हैं। पहले जब कार का एक नया मॉडल आता था तो कंज्यूमर को लगता था कि गाड़ी कुछ साल तक लेटेस्ट रहेगी और उनके इन्वेस्टमेंट का वर्थ होगा, लेकिन फ्रीक्वेंट फेसलिफ्ट की वजह से प्रोडक्ट लाइफ साइकिल पर कॉन्फिडेंस कम हो गया है। बायर्स को लगता है कि कार कंपनी उनके डिसीजन को बार बार चैलेंज कर रही है। ये अनसर्टेनिटी उनके लिए मेंटल स्ट्रेस क्रिएट करती है, जो एक नेगेटिव बाइंग एक्सपीरियंस का पार्ट बन जाता है। ये कंफ्यूजन उनको डिसीजन मेकिंग में डिले करने के लिए फोर्स करता रहता है। इसका रिजल्ट क्या है? डीलरशिप में गाड़ियां पड़ी रहती हैं और कंज्यूमर अपना डिसीजन इनडेफिनेटली डिले कर देता है। फेसलिफ्ट छोटे छोटे कॉस्मेटिक चेंजेस के साथ आने चाहिए, लेकिन अगर डिजाइन में चेंजेस हो जाएं तो बायर्स को लगने लगता है कि पुराने मॉडल में कुछ मेजर कमी थी जो अब करेक्ट की गई है। ये अप्रोच बायर्स को ज्यादा कॉशियस और हेजिटेंट बनाती है, स्पेशली जब इकोनॉमिक कंडीशन ऑलरेडी वीक हो। इवन कुछ ऐसे ब्रांड्स आज भी ग्लोबली एग्जिस्ट करते हैं जो फेसलिफ्ट के नाम पे माइनर कॉस्मेटिक अपडेट्स लेकर आते रहते हैं, बिकॉज डिजाइन के अंदर चेंज एक बहुत बड़ा डिसीजन और ड्रास्टिक चेंज होता है। जैसे कि आप देखिए फॉर्च्यूनर सेकंड जनरेशन, उसके बाद के अब आने वाले जनरेशन, दोनों के बीच में एक बहुत बड़ा टाइम गैप था जिसकी वजह से पूरा जनरेशनल शिफ्ट आया। और इवन आप जीप की कंपास को भी देख सकते हैं कि इसके अंदर छोटे छोटे कॉस्मेटिक चेंजेस आते रहते हैं, लेकिन डिजाइन आज भी अपनी जगह कायम है। बट अगर हम बात करें इंडियन ब्रांड्स की, तो इन गाड़ियों के साथ ये वाली प्रॉब्लम बहुत ज्यादा रहती है, वरना डिजाइन लैंग्वेज तो आप मारुति की भी देख सकते हैं कि वो ज्यादा जल्दी डिजाइन में चेंजेस नहीं करते। ओवर प्रोडक्शन और फोरकास्टिंग एरर। कई कार कंपनीज ने recession से पहले अपनी कार का प्रोडक्शन काफी एग्रेसिवली रैंप अप कर दिया था, ये सोच के कि डिमांड स्टेडी रहेगी, लेकिन जब recession हिट किया तो उनका प्रोडक्शन फोरकास्ट गलत प्रूव हुआ। इस ओवर प्रोडक्शन का नतीजा ये है कि अब डीलरशिप में गाड़ियां अनसोल्ड पड़ी हैं। मार्केट की डिमांड और प्रोडक्शन के बीच का इम्बैलेंस अब कुछ कंपनीज को हैवी लॉसेस दे रहा है और कुछ को शायद बाद में दे। अगर हम सोल्यूशन की बात करें तो कार मैन्युफैक्चरर्स और डीलरशिप्स को अपनी स्ट्रेटजीज रीथिंक करनी पड़ेंगी। जैसे कि कार मैन्युफैक्चरर्स को अपने प्रोडक्शन को डिमांड के अकॉर्डिंग एडजस्ट करना होगा। ओवर प्रोडक्शन को अवॉइड करने के लिए उनको स्मार्टर फोरकास्टिंग टूल्स यूज करने चाहिए जो मार्केट ट्रेंड और इकोनॉमिक कंडीशन को एक्यूरेटली प्रिडिक्ट कर सकें। इससे अनसोल्ड इन्वेंट्री का प्रॉब्लम कम हो सकता है। फ्रीक्वेंट फेसलिफ्ट की जगह मैन्युफैक्चरर्स को लॉन्गर प्रोडक्ट लाइफ साइकिल पर फोकस करना चाहिए। जब एक गाड़ी पाँच से सात साल तक मार्केट में रहकर एक स्टेडी प्रेजेंस बनाती है तो कंज्यूमर उस गाड़ी पर ट्रस्ट करता है और उसकी रीसेल वैल्यू भी अच्छी रहती है। ये बायर्स के डिसीजन मेकिंग प्रोसेस को सिंप्लीफाई करेगा और अनसोल्ड इन्वेंट्री का प्रेशर भी कम करेगा। कई इंटरनेशनल मार्केट में car companies resale value assurance programme offer करती हैं, जिसमें बायर्स को गारंटी दी जाती है कि उनकी कार एक स्पेसिफिक टाइम तक एक फिक्स्ड वैल्यू रिटेन करेंगी। अगर इंडियन मार्केट में भी ऐसे प्रोग्राम्स आए तो बायर ज्यादा कॉन्फिडेंट फील करेंगे, स्पेशली जब फ्रीक्वेंट फेसलिफ्ट का ट्रेंड चल रहा हो। डिस्काउंट देना जरूरी होता है, लेकिन हर गाड़ी को अग्रेसिवली डिस्काउंट करना लॉन्ग टर्म में नेगेटिव इंपैक्ट डालता है। इंस्टेड मैन्युफैक्चरर्स को सिलेक्टिव डिस्काउंट्स और वैल्यू एडेड सर्विसेज ऑफर करनी चाहिए जो बायर्स के लिए ज्यादा मीनिंगफुल होगा। जैसे कि एक्स शोरूम प्राइस कम करने के बजाय फ्री सर्विसिंग पैकेजेस या एक्सटेंडेड वारंटीज दे दो। दोस्तों, 2024 या ग्लोबल recession ने ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री को एक टफ स्पॉट पे डाल दिया है। अनसोल्ड car dealership के लिए एक मेजर हेडेक बन गई है और फ्रीक्वेंट फेसलिफ्ट ने कस्टमर माइंडसेट को नेगेटिवली हिट किया है। लेकिन अगर कार मैन्युफैक्चरर स्मार्टर प्लानिंग और better customer engagement strategies adopt करते हैं तो ये प्रॉब्लम सॉल्व हो सकती है। बाकी आपके ओपिनियन का इंतजार रहेगा। मिलते हैं एक नई वीडियो में।